हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ vada pav की रेसिपी। तो आज की मेरी रेसिपी है थोड़ी सी स्पाइसी। सबसे पहले एक पैन में डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। गरम ऑयल में हमें डालना है हाफ़ टी स्पून राई। राई को थोड़ा सा चटकने देते हैं। या मैंने पंद्रह से बीस करी पत्ता लिया है, दो हरी मिर्च और आधा इंच अदरक। इन सभी को हमें मीडियम फ्लेम पर भूनना है। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। जब हल्दी भून जाएगी फिर इसमें डालना है हमें आलू। तो यहाँ पे मैंने छः बॉयल आलू लिए हैं। आलू को हाथ से मैश करेंगे और इसे भी हम मसाले में डाल देंगे। हाफ़ टी स्पून salt और आलू को हमें चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भूनना है, क्योंकि आलू जितनी देर तक धीमा धीमा भुनेगा उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। और भुनने के बाद ये एकदम मिड में आ जाएगा। उसके बाद में फिर हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और दूसरी साइड अब हम बनाते हैं इसका batter. तो batter बनाने के लिए मैंने 1 कप बेसन लिया है, हाफ़ टी स्पून salt, थोड़ा सा हल्दी पाउडर वन फोर टी स्पून और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। और इसमें पानी डालेंगे। यहाँ मैंने लगभग आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला है। इसका एक हमें गाढ़ा सा घोल बनाना है। और चुटकी भर सोडा। और इसे भी रख देते हैं हम साइड में। और अब बनाते हैं हम vada pav की chutney. One table spoon oil और 10 से 12 हमें लेनी है गार्लिक क्लोव्स। मैंने एक छोटा वाला गार्लिक जो होता है उसी को मैंने छील लिया है। इसे भी हमें मीडियम फ्लेम पर भूनना है। वन फोर्थ का पीनट्स, पीनट्स को भी रोस्ट करना है। और ये vada pav की चटनी ज़रूरी नहीं है कि आप vada pav के साथ खाएं, इसे बना के रख सकते हैं। ये काफ़ी लंबे समय तक चल जाती है और इसे रेगुलर खाने में भी हम यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली दाल के साथ तो बहुत अच्छी लगती है। ये रोस्ट हो गया है। फिर हम इसमें डालेंगे थ्री टेबल स्पून तिल। तिल को थोड़ा सा चटकने देते हैं और जब तिल चटक जाएगा तो हम यहाँ पर फ्लेम लो कर देंगे और फिर इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर और आधा कप ड्राई कोकोनट। इसे भी हमें भून लेना है।
और थोड़ा सा डालेंगे नमक। तो यहाँ मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा salt लिया है। salt डालने के बाद यहाँ पे मैं फ्लेम ऑफ़ कर देती हूँ। ऑफ़ करने के बाद थोड़ी देर तक इसे चलाते रहते हैं और इसे रख देते हैं अब ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद इसे हमें ग्राइंड करना है। इसका एक हमें पाउडर बनाना है। तो ये तैयार हो गई हमारी ड्राई वाली चटनी और अब बनाते हैं हरा धनिया की चटनी। तो यहाँ मैंने एक कप हरा धनिया लिया है और रोस्टेड पीनट्स हैं वन टेबल स्पून, दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक, एक नींबू का रस या फिर आपको जितना खट्टा पसंद हो। और यहाँ पर गार्लिक डालना चाहें तो गार्लिक भी डाल सकते हैं। हाफ़ टी स्पून salt और टू टेबल स्पून पानी। तो इसे भी ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये हमारी तैयार होगी दोनों चटनी। और दूसरी साइड आलू भी ठंडा हो गया है, इसके हमें छोटे छोटे बॉल्स बनाने हैं। लगभग नींबू के साइज़ के बॉल बनाने हैं हमें। और दूसरी साइड मैंने ऑयल भी गर्म होने रख दिया है। तो बस एक हमें लेना है आलू का बॉल, इसे हम डिप करेंगे batter में और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करना है। तो अच्छे से इन्हें हमें अलट पलट के सेक लेना है, चारों तरफ़ से ये सेक जाएँ। और इसके साथ ही हम बनाएँगे हरी मिर्च, जो तली हुई हरी मिर्च होती है। तो उसे बनाने के लिए सबसे पहले हरी मिर्च में हम कट लगा लेंगे। कट लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डायरेक्ट डालेंगे तो वो ऑयल में डालने के बाद फट जाती है। तो बस ये हमारी डालते ही तुरंत सिक जाती है हरी मिर्च। तो ये मिर्ची तैयार हो गई और हमारे वड़े भी बहुत अच्छा कलर आया है इन पे तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ वड़ों को। और अब एक तवे पे हम लगाएँगे थोड़ा सा बटर। और यहाँ पाव को मैंने बीच में से कट कर लिया है और इसे अंदर की साइड से हमें सेकना है। इसे चाहें तो मैं इसे कच्चा भी कट लगा के फिर तैयार कर सकते हैं, पर सेक के इसका जो टेस्ट होता है वो ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसमें हम लगाएँगे थोड़ी सी लाल वाली चटनी, vada pav की चटनी, और इसके ऊपर हम रखेंगे एक vada और ऊपर से ग्रीन चटनी। और फिर ढेर सारी फिर से हम लगाएँगे इसमें रेड वाली चटनी। बस इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। तैयार हो गया हमारा vada pav.
तो आप भी बनाइए अपने घर vada pav और अपने कमेंट मुझे ज़रूर बताएँ कि आपका vada pav कैसा बना और मेरी रेसिपी पसंद आने पर लाइक करना ना भूलें। Good bye and thank you.